अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। I am Syeda Kamran Nadeem, I am your biology teacher for class 9। Students, आज हम पढ़ने जा रहे हैं Cell Membrane के बारे में। स्टूडेंट्स, अपने पिछले lecture में हमने स्टडी किया था सेल वॉल को, जिस पे हमने ये देखा कि अगर हम plants की बात करें, बैक्टीरिया की बात करें या फिर फंजाई की बात करें तो इसकी आउटरमोस्ट जो लेयर होती है या कवरिंग होती है उसे हम कहते हैं सेल वॉल। लेकिन इस सेल वॉल के नीचे की तरफ या अंदर की तरफ भी एक और कवरिंग प्रेजेंट होती है जिसे हम कहते हैं Cell Membrane. इसी तरह अगर हम animals या एनिमल लाइक प्रोटिस्ट की बात करें तो इनकी आउटरमोस्ट कवरिंग होती है Cell Membrane. तो हम ये कह सकते हैं कि जितनी भी प्रोकैरियोट्स हैं या यूकैरियोट्स हैं इनमें एक लेयर पाई जाती है जिसे हम कहते हैं Cell Membrane. तो हम Cell Membrane को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? All prokaryotes and eukaryotes have a thin and elastic covering which is known as cell membrane. Students, अगर हम Cell Membrane के फंक्शन की बात करें तो हमें पता है कि Cell Membrane बहुत सारे फंक्शन परफॉर्म करता है। जैसे कि हम ये देखते हैं कि साइटोप्लाज्म के बाहर यही membrane होती है जो कि साइटोप्लाज्म को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। इसी तरह हम ये कहते हैं कि क्योंकि ये साइटोप्लाज्म के बिल्कुल बाहर प्रेजेंट है और ये साइटोप्लाज्म को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही है तो हम Cell Membrane को साइटोप्लाज्मिक membrane का भी नाम देते हैं। क्योंकि हम ये देखते हैं कि Cell Membrane की अगर हम नेचर देखें तो हम ये कहते हैं कि Cell Membrane एक सेमी परमिएबल membrane है, यानी ऐसी membrane जो कुछ चीज़ों को जो कि सेल के फ़ायदे की होंगी उनको परमिट करेगा कि वो सेल के अंदर एंटर हो जाए, लेकिन वो मटेरियल जो कि सेल के लिए नुकसानदेह होगा उसको कभी भी Cell Membrane सेल में दाखिल नहीं होने देगी। इसीलिए हम ये कहते हैं कि Cell Membrane सेलेक्टिवली परमिएबल या सेमी परमिएबल membrane है। और क्योंकि ये किसी भी चीज़ को या किसी भी ऐसे मटेरियल को सेल में दाखिल नहीं होने देती जो कि सेल के लिए नुकसानदेह है, इसलिए साइटोप्लाज्म या इंटरनल कॉम्पोजिशन जो सेल की होती है उसको भी ये मेंटेन करती है। तो इसका दूसरा रोल क्या है कि ये इंटरनल कॉम्पोजिशन ऑफ सेल को मेंटेन करती है क्योंकि ये सेमी परमिएबल इन नेचर है।
इसके बाद स्टूडेंट्स अगर हम देखें कि Cell Membrane का और क्या रोल है, तो ये Cell Membrane ऐसे रिसेप्टर्स भी रखती है जो कि केमिकल मैसेजेस को आइडेंटिफाई करते हैं, रिकग्नाइज करते हैं। और इसके साथ साथ इसके अगर हम और फंक्शंस की तरफ गौर करें तो ये ट्रांसपोर्टेशन में भी हेल्प करती है। स्टूडेंट्स अगर हम Cell Membrane की स्ट्रक्चर की बात करें तो हम ये देखते हैं कि सबसे पहले हम नज़र डालते हैं इसकी केमिकल कॉम्पोजिशन पे। तो chemical analysis of cell membrane से पता चलता है कि Cell Membrane में प्रोटीन्स मौजूद हैं, लिपिड्स मौजूद हैं और कुछ अमाउंट में कार्बोहाइड्रेट्स भी मौजूद हैं। लेकिन स्टूडेंट्स अगर हम इसका इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से जायज़ा लेते हैं तो हमें पता चलता है कि Cell Membrane एक इंतहाई कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर रखती है। अब हम पढ़ लेते हैं कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल क्या है और ये किस तरह एक Cell Membrane के स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करता है। स्टूडेंट्स अगर हम नज़र दौड़ाएं फ्लूइड मोज़ेक मॉडल पे तो हमें पता चलता है कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के अकॉर्डिंग कोई भी Cell Membrane lipid bilayer से बनी हुई है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी Cell Membrane के स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होती हैं दो लिपिड्स की लेयर्स, इसीलिए हम कहते हैं लिपिड बाई लेयर। बाई का मतलब है दो, यानी कि दो लेयर्स होती हैं लिपिड्स की। इसके अलावा अगर हम इसके स्ट्रक्चर पर गौर करें तो हमें बहुत बड़ी बड़ी सी एम्बेडेड प्रोटीन्स भी नज़र आती हैं जो कि इन लिपिड बाई लेयर्स के अंदर ही प्रेजेंट होती हैं। यानी कि इन लिपिड जो फॉस्फोलिपिड मॉलिक्यूल्स आपको नज़र आ रहे हैं इनके दरमियान आपको बड़े-बड़े से स्ट्रक्चर्स भी नज़र आ रहे होंगे जो कि इनके अंदर धंसे हुए हैं और इन स्ट्रक्चर्स को हम कहते हैं कि ये हैं एम्बेडेड प्रोटीन्स या फिर इंटीग्रल प्रोटीन्स। स्टूडेंट्स इसके अलावा आप लोगों को नज़र आ रहे होंगे कुछ पेरिफेरल प्रोटीन्स भी, और पेरिफेरल प्रोटीन्स ऐसी प्रोटीन्स हैं जो कि Cell Membrane के साइड्स पर प्रेजेंट होती हैं। साथ ही साथ हम ये भी देखते हैं कि बहुत ही स्मॉल अमाउंट में आपको Cell Membrane में कार्बोहाइड्रेट्स भी नज़र आ रहे होंगे। ये कार्बोहाइड्रेट्स दो फॉर्म्स में प्रेजेंट होते हैं। ये कार्बोहाइड्रेट्स या तो लिपिड के साथ कंबाइन होते हैं, और अगर ये कार्बोहाइड्रेट लिपिड्स के साथ कंबाइन होंगे तो हम इनको नाम देंगे ग्लाइकोलिपिड्स का। और हम ग्लाइकोलिपिड को कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Complex of carbohydrate and lipids are known as glycolipids, क्योंकि ग्लाइको का मतलब है कार्बोहाइड्रेट और लिपिड्स का मतलब है लिपिड्स, यानी कार्बोहाइड्रेट और लिपिड्स के कॉम्बिनेशन को या कॉम्प्लेक्स को हम कहते हैं ग्लाइकोलिपिड्स। साथ ही साथ आपको यहाँ पर कुछ और स्ट्रक्चर्स भी नज़र आ रहे हैं जो कि हैं ग्लाइकोप्रोटीन्स के।
ग्लाइकोप्रोटीन्स ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जो कि बने हुए हैं कार्बोहाइड्रेट से और प्रोटीन से, और इसीलिए हम इनको नाम दे रहे हैं ग्लाइकोप्रोटीन्स का, क्योंकि ग्लाइको का मतलब होता है कार्बोहाइड्रेट्स। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको इस Cell Membrane में तीन चीज़ें नज़र आ रही हैं, यानी कि आपको जो मेजर चीज़ें नज़र आ रही हैं वो है लिपिड बायलेयर, साथ ही साथ आपको नज़र आ रही हैं एम्बेडेड प्रोटीन्स, और आपको नज़र आ रहे हैं कार्बोहाइड्रेट्स जो कि दो तरह यानी दो फॉर्म्स में नज़र आ रहे हैं, ग्लाइकोलिपिड्स की फॉर्म में और ग्लाइकोप्रोटीन्स की फॉर्म में। इसके अलावा स्टूडेंट्स, जब हमने इसकी केमिकल कॉम्पोजिशन पर गौर किया तो हमें ये भी बात पता चली कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के अकॉर्डिंग इनमें कुछ हिस्सा कोलेस्ट्रॉल का भी होता है और ये कोलेस्ट्रॉल रिकग्नाइज करती है किसी भी फॉरेन एजेंट को। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोलेस्ट्रॉल बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है Cell Membrane के स्ट्रक्चर का। इसके बाद स्टूडेंट्स हम बात कर लेते हैं Cell Membrane के और फंक्शंस की। जैसा कि हम देखते हैं कि Cell Membrane सिर्फ और सिर्फ सेल की आउटरमोस्ट membrane यानी एनिमल सेल और एनिमल लाइक प्रोटिस्ट की आउटरमोस्ट membrane नहीं है, बल्कि हम ये देखते हैं कि बहुत सारे ऑर्गेनल्स भी मौजूद हैं सेल के अंदर जिनकी आउटरमोस्ट membrane Cell Membrane ही है। जैसे कि अगर हम बात करें माइटोकॉन्ड्रिया की, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की, गोल्जी अपरेटस की, तो हम ये देखते हैं कि ये वो ऑर्गेनल्स हैं जिनकी आउटरमोस्ट membrane Cell Membrane है और ये membrane इन ऑर्गेनल्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही है। इसके बाद स्टूडेंट्स आप लोगों के पास एक साइड बॉक्स मौजूद है जिसमें से आपसे एक छोटा सा शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है और वो है plasma membrane और Cell Membrane. Plasma membrane क्या होती है और Cell Membrane क्या होती है? अगर हम Cell Membrane की बात करें तो सेल में मौजूद जितनी भी मेम्ब्रेन्स होती हैं उनको हम कहते हैं Cell Membrane. लेकिन अगर हम plasma membrane की बात करें तो plasma membrane वो membrane होती है जो कि सेल के आउटरमोस्ट membrane है या फिर आउटरमोस्ट कवरिंग है, उसे हम कहते हैं cell membrane. Outermost covering in case of animal and animal like protist और सेल वॉल के अंदर जो प्रेजेंट होती है उसे भी हम Cell Membrane कहते हैं। और ये प्लांट, फंगस और बैक्टीरियल सेल के केस में आउटरमोस्ट कवरिंग नहीं होगी बल्कि ये सेल वॉल के इनसाइड प्रेजेंट होगी। इसका मतलब ये हुआ कि Cell Membrane ऐसी कवरिंग है जो एनिमल सेल्स की आउटरमोस्ट कवरिंग है और ये वो कवरिंग है जो कि प्लांट, फंगस या बैक्टीरियल सेल के सेल वॉल से अंदर प्रेजेंट होती है, उसे हम कहते हैं Cell Membrane. तो स्टूडेंट्स जब भी आपसे plasma membrane या फिर Cell Membrane के बारे में पूछा जाएगा तो आपने क्या बताना है कि plasma membrane वो membrane है जो कि आउटर कवरिंग है किसी भी सेल की। लेकिन अगर आपसे पूछा जाएगा कि Cell Membrane क्या है तो आप बताएंगे कि कोई भी ऐसी लेयर या कोई भी ऐसी membrane जो कि सेल में प्रेजेंट है उसे हम कहते हैं Cell Membrane.
स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं आपसे एक छोटा सा क्विज़ लूँगी और इस क्विज़ में मैं आप लोगों से करूँगी कुछ क्वेश्चंस जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं हम अपने क्विज़ की तरफ। सबसे पहला जो क्वेश्चन मैं आप लोगों से करने जा रही हूँ वो है डिफाइन Cell Membrane। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को पता है कि Cell Membrane क्या होती है। जितने भी प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स होते हैं इनमें थिन इलास्टिक membrane पाई जाती है जिसे हम कहते हैं Cell Membrane। इसके बाद अगर मैं आपसे एक और शॉर्ट क्वेश्चन करूं कि what do you know about fluid mosaic model, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के अकॉर्डिंग Cell Membrane एक लिपिड बाई लेयर से बनी हुई है जिसमें एम्बेडेड प्रोटीन्स भी हैं और ये एम्बेडेड प्रोटीन्स क्या करती हैं, ये किसी भी मटेरियल की ट्रांसपोर्टेशन में भी हेल्प करती हैं और हम इन प्रोटीन्स को ट्रांसपोर्टर प्रोटीन्स भी कहते हैं। इसके अलावा हम देखा कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के अकॉर्डिंग इस Cell Membrane में पाए जाते हैं कार्बोहाइड्रेट्स और साथ साथ कोलेस्ट्रॉल के मॉलिक्यूल्स भी। इसके अलावा स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैं आपसे करने जा रही हूँ वो है what is role of Cell Membrane, यानी Cell Membrane का क्या फंक्शन है। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि Cell Membrane ना सिर्फ साइटोप्लाज्म को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, उसे कवरिंग प्रोवाइड करती है, बल्कि हम ये देखते हैं कि ये Cell Membrane प्रोवाइड करती है स्ट्रेंथ या सपोर्ट टू द सेल। और वो कैसे? क्योंकि सेल में मौजूद होता है एक नेटवर्क जिसको हम कहते हैं साइटोस्केलेटन, और ये साइटोस्केलेटन न्यूक्लियर Membrane और Cell Membrane के दरमियान ही प्रेजेंट होता है और ये कनेक्ट होता है एक साइड से न्यूक्लियर Membrane के साथ और दूसरी साइड जो इस साइटोस्केलेटन की होती है वो कनेक्ट होती है इस Cell Membrane के साथ। इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी सेल की स्ट्रेंथ या उसकी शेप को मेंटेन करने का काम Cell Membrane भी उसी तरह परफॉर्म करती है जिस तरह साइटोस्केलेटन परफॉर्म करता है। अगर Cell Membrane ना हो तो साइटोस्केलेटन भी किसी चीज़ या किसी भी सपोर्ट के बगैर जो है वो कोलैप्स कर जाएगा और वो अपनी जगह पे कायम नहीं रह सकेगा। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि डिफरेंट केमिकल्स को रिकग्नाइज़ करने का प्रोसेस या किसी भी फॉरेन एजेंट को रिकग्नाइज़ करने का जो प्रोसेस होता है वो भी Cell Membrane ही कंट्रोल करती है। फिर हमें ये पता है कि यहाँ से एक और शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और वो क्या है कि what do you mean by the statement that cell membrane is semi permeable membrane। तो आप लोगों को पता है कि हम Cell Membrane को सेमी परमेबल membrane क्यों कहते हैं, क्योंकि ये कुछ मटेरियल्स को जो कि सेल के फ़ायदे के लिए होते हैं ये उनको अंदर आने देती है और वो मटेरियल्स जो कि सेल को नुकसान पहुंचाते हैं उनको बाहर ही रोक देती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये किसी भी सेल के लिए एज अ बैरियर काम करती है।
यहाँ पर आपसे लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है और वो लॉन्ग क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है, write note on fluid mosaic model, या फिर आपसे ये भी पूछा जा सकता है write note on cell membrane. तो इसके अंदर स्टूडेंट्स आप लोगों ने कैसे जो है वो नोट लिखने हैं, आप लोगों ने सबसे पहले Cell Membrane की डेफिनेशन लिखनी है, इसके बाद आप लोगों ने Cell Membrane के फंक्शंस लिखने हैं पॉइंट्स की फॉर्म में, और इसके बाद आप लोगों ने एक्सप्लेन करना है फ्लूइड मोज़ेक मॉडल को, और आपने फ्लूइड मोज़ेक मॉडल की डायग्राम भी ड्रॉ करनी है। साथ ही साथ यहाँ से जो शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया, तो वो क्या है कि differentiate between plasma membrane and cell membrane. तो आप लोगों को पता है कि ये साइड बॉक्स में गिवन है, आप लोगों ने इस शॉर्ट क्वेश्चन को हाईलाइट कर लेना है ताकि आप लोगों को एग्जाम की प्रिपरेशन के वक्त ये शॉर्ट क्वेश्चन भूल ना जाए प्रिपेयर करना। स्टूडेंट्स यहाँ पर आप लोगों ने एक छोटी सी एक्टिविटी परफॉर्म करनी है और वो क्या है कि आप लोगों ने इस क्विज की रिटन प्रैक्टिस करनी है और साथ ही साथ आप लोगों ने इसकी फ्लूइड मोज़ेक मॉडल की जो डायग्राम है वो बहुत ही खूबसूरत सी बनानी है। और आप लोगों को पता है कि डायग्राम हमेशा आप लोगों ने किस चीज़ से ड्रॉ करनी है, पेन से ड्रॉ करनी है, क्योंकि pencil is not allowed in board exams. तो आप लोग ज़रूर जो मैं आप लोगों को बताती हूँ उन सब चीज़ों को जहन में रखा करें और मेरी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया करें। जी स्टूडेंट्स, तो आज हमने पढ़ा Cell Membrane के बारे में। हमने Cell Membrane की डिटेल्ड स्टडी की और हमने देखा कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल क्या है। हमने इसकी डायग्राम भी देखी है जिससे आपको पता चला कि फ्लूइड मोज़ेक मॉडल में कौन-कौन से केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं। इसके साथ साथ आपने Cell Membrane के फंक्शंस को भी स्टडी किया और आपने देखा कि Cell Membrane Or Plasma Membrane में क्या डिफरेंस है। स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों से एक छोटा सा क्विज लिया जिसकी आप लोगों ने एक्टिविटी करनी है और वो एक्टिविटी क्या है कि आपने ये टॉपिक प्रिपेयर करना है और आपने इस क्विज की रिटन प्रैक्टिस करनी है। मुझे उम्मीद है आज के lecture की आप लोगों को अच्छे से समझ आ गई होगी। नेक्स्ट lecture तक के लिए आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है और मुझे दुआओं में याद रखना है। अल्लाह हाफिज़।